वहीं कांग्रेस पार्टी में नाराज नेताओं का विरोध अब थमने का नाम नहीं ले रहा है। इस बीच खबर यह है कि महाराष्ट्र कांग्रेस के बागी विशाल पाटिल ने निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में सांगली लोकसभा सीट से चुनाव लड़ने के अपने फैसले को वापस लेने को तैयार नहीं है। वो पार्टी नेतृत्व के फैसले के खिलाफ चुनाव लड़ने की जिद पर अड़ गए हैं। उन्होंने 22 अप्रैल को अपना नामांकन वापस नहीं लिया, जो नामांकन प्रक्रिया का आखिरी दिन था। महाराष्ट्र के सांगली में 7 मई को मतदान होगा, जबकि परिणाम 4 जून को घोषित किए जाएंगे। विपक्षी महाविकास अघाड़ी गठबंधन का हिस्सा कांग्रेस और उद्धव ठाकरे के नेतृत्व वाली शिवसेना कई हफ्तों से सांगली सीट को लेकर खींचतान में चल रही थी। अंत में शिवसेना यूबीटी के पहलवान चंद्रहार पाटिल को अपना उम्मीदवार बनाया गया। इसके बाद विश्वजीत कदम ने पार्टी के केंद्रीय नेतृत्व को पत्र लिखकर विशाल पाटिल को चुनाव लड़ने की अनुमति देने के लिए सेना पर दबाव बनाने को कहा, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ और उनका प्रयास बेकार गया।